नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का the educator के प्लेटफॉर्म पे, जहां पे हम लोग टीचिंग एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे इस पेंडेमिक में भी। देखो, आप लोगों की एक डिमांड थी कि ARMY PUBLIC SCHOOL का PREVIOUS YEAR PAPER आप लोगों के सामने रखी जाए, तो आप लोगों के डिमांड पे मैंने ये क्लास करा दी है अरेंज PREVIOUS YEAR PAPER पे बेस्ड। आप लोगों के सामने मैं एक फेवर रखना चाहता हूं कि आप लोग मेरे लिए एक छोटा सा काम कर दो। देखो, आपके जितने भी दोस्त हैं उनमें से किन्हीं दो दोस्तों तक आपको ये वीडियो पहुंचानी है जो ARMY PUBLIC SCHOOL या फिर KVS की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आप दो लोगों को ये वीडियो प्लीज़ फॉरवर्ड कर दो। आप लोगों को PREVIOUS YEAR PAPER की और भी वीडियो मैं लेके आता रहूँगा। Thank you so much. Class अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें, और अगर चैनल पे नए आए हो, आप पहली बार आए हो, तो subscribe का नीचे जो बटन दिख रहा होगा आपको subscribe कर लेना है। और क्लास को एंजॉय करने के साथ साथ आप नोटबुक और पेन पेपर लेके बैठें, ताकि जो भी चीज़ नोट करने लायक हो आप नोट कर सकते हो, सीख सकते हो और उससे आप आगे जो क्वेश्चंस आएंगे उसको बना सकते हो। Thank you so much. चलिए क्लास को देखिए और एंजॉय कीजिए, कुछ सीखिए नया।
चलिए, आपके लिए पहला प्रश्न रहा ये क्वेश्चन नंबर नाइन से। देखो क्वेश्चन नंबर वन टू एट जो दोस्तों आपका है वो क्वेश्चन है अनसीन पैसेज पे, है ना। तो मैं अनसीन पैसेज को अंत में कराऊंगा और आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा कि आप कैसे जल्दी से अनसीन पैसेज को सॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहले वन टू एट हम लोग बाद में देखेंगे, पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन से आगे बढ़ते हैं। देखो, आपको एक एंटो वर्ड को चूज़ करना है, यहाँ पे एक अंडरलाइन दिया हुआ ये आपको बताना है कि इस वर्ड का एंटोनिम क्या होगा। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं, a serene mind can never be the pioneer of a great revolution. ये है। अब आपको जानने की बात ये है, सरीन मतलब क्या होता है। देखो, सरीन का मतलब होता है शांत, पहली बात, या फिर गंभीर किस्म का इंसान को हम लोग बोलते हैं सरीन। तो अब देखो, सरीन का जो अपोजिट होगा, मोस्ट अपोजिट, आपको उसका जवाब देना है। देखो सरीन का मत, ये देखो अर्नेस्ट का मतलब भी होता है गंभीर किस्म का व्यक्ति को हम लोग बोलते हैं अर्नेस्ट। तो ये तो सिनोनिम्स हो गया, सामने वाली बात हो गई, एक साथ चलने वाली बात हो गई, ये तो अपोजिट हुआ नहीं। अब देखो जॉकलर मतलब होता है मजाकिया। एक और बात, आप लोग ना जब भी क्लासेस लो ऑनलाइन की यूट्यूब पे, तो नोटबुक जरूर रखा करो और हर वर्ड को आप लोग नोट करते जाओ। और अगर आपने अभी देख लिया, बाद में अगर नोट करना चाहते हो तो फिर से एक बार वीडियो को देख के नोट कर लो। पढ़ने का यही तरीका है, आप एक बार देख के कुछ भी याद नहीं रख सकते हो ना सीख सकते हो। नोटबुक में नोट जरूर करते जाओ आप। तो ये देखो, अब अगला जो वर्ड है नर्वस। नर्वस यानी कि जब आप बिल्कुल आपका माइंड क्या होता है, काम नहीं होता है, बिल्कुल उथल पुथल मचा हुआ रहता है, तो वो आदमी शांत मतलब वो गंभीर मुद्रा में चला जाएगा। तो ये भी तीनों क्या हो गया, सिमिलर वर्ड हो गए। अब देखो अगला वर्ड है जो एजिटेटेड, ग को यहाँ पे ग नहीं पढ़ेंगे, जी को ग नहीं पढ़ेंगे, ज पढ़ेंगे। एजिटेटेड यानी कि एजिटेटेड मतलब होता है उत्साही व्यक्ति, है ना, मतलब बिल्कुल एक्साइटेड, वेरी एक्साइटेड। तो ये सीरीन का हो जाएगा अपोजिट क्या, एजिटेटेड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर टेन। फिर से आपको एक अपोजिट वर्ड को ढूंढना है, अपोजिट वर्ड कौन सा होगा आपको बताना है। तो देखो सबसे पहला, सबसे पहले सेंटेंस को हम लोग पढ़ लेते हैं। She is a beautiful as well as frivolous. देखो अब आपको बताना है कि ये फ्रिवलस का अपोजिट वर्ड क्या होगा। तो सबसे पहले आप जान लो फ्रिवलस मतलब होता है चुलबुला, चंचल, जिसे बोलते हो ना, बहुत चंचल है ये। तो सबसे पहले ये जान लो कि इसको क्या बोलते हैं, बिल्कुल उसके अंदर क्या है, वो जो सीरियस नहीं है, वो हर बात को बिना सोचे समझे बोल देने वाली, तो चुलबुली लड़की बोलते हैं हम लोग। मतलब वो तो खूबसूरत जितनी है वैसी चुलबुली भी है। अब आपको देखो ये सेंटेंस आपको एक है ना, जब भी एक जब भी मेट एक मूवी आई थी जो करीना कपूर का कैरेक्टर था, उसके लिए ये सेंटेंस बिल्कुल फिट बैठता है। चलो अब फिल्म से आगे हम लोग बढ़ते हैं ऑप्शंस की ओर। देखो इंसेन, इंसेन का मतलब भी होता है पागलपन, बिल्कुल चंचल, जिसके अंदर चंचलता हो उसे बोलते हैं इंसेन। तो ये ऑप्शन तो दोनों सिमिलर हो गया, ये तो होगा नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सीरियस। इसका मतलब देखो सबसे पहले फ्रेवलस का मतलब होता है not serious, इसका मतलब क्या होता है not serious, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है सीरियस, यही हम लोगों का क्या होगा अपोजिट वर्ड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। यहाँ पे आपको देखो अपोजिट वर्ड नहीं सिनोनिम यानी कि सिमिलर वर्ड बताना है, समानार्थी शब्द हिंदी में अगर बोलूँ मैं तो। तो देखो the community is agog with speculation about the fate of money collected. देखो यहाँ पे आपको देखो एक अंडरलाइन वर्ड है एगॉग, इसका मतलब क्या होता है आपको बताना है। तो सबसे पहले जान लो एगॉग का मतलब होता है वेरी एक्साइटेड, बहुत ज़्यादा मतलब खुश, बहुत ज़्यादा एकदम, जैसे कि आपके घर में अगर न्यू टीवी आने वाली होती है तो बचपन में आप लोग याद रखना कितने खुश हुआ करते थे। तो एगॉग का मतलब क्या हो जाएगा, बिल्कुल वेरी एक्साइटेड, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर राइट। अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं। देखो उससे पहले मैं बता दूं, एनॉयड मतलब होता है गुस्सा करना, वरिड मतलब चिंतित, और डिप्रेस मतलब होता है उदास होना, बहुत ज़्यादा उदासी को हम लोग बोलते हैं डिप्रेशन। अभी हाल में ही सुशांत सिंह राजपूत की जो मौत हुई थी वो डिप्रेशन के कारण हुई थी। तो ये आपका राइट आंसर होगा बी नंबर एक्साइटेड। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है वो क्या पूछ रहा है आपसे, फिर से आपको एक सिनोनिम्स यानी कि समान वर्ड को चूज करके बताना है। देखो she has the Propensity for getting into डेप्ट। डेप्ट मतलब होता है, सॉरी यहाँ पे टी का प्रोनाउंसिएशन नहीं होगा, डेप्ट। तो डेप्ट मतलब क्या होता है? कर्ज। प्रोपेंसिटी मतलब होता है टेंडेंसी, प्रवृत्ति। किसी चीज आदमी का होता है ना कि गुस्से का प्रवृत्ति, गुस्सैल प्रवृत्ति का हो या कोई शांत प्रवृत्ति का होता है, तो आपको बताना है कि क्या होगा इसका मतलब। तो देखो आपका ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल आसानी से आप इसको समझ सकते हो। देखो प्रोपेंसिटी का मतलब होता है नेचुरल टेंडेंसी, कि आपकी क्या टेंडेंसी है। देखना बहुत बच्चे शांत रहते हैं बचपन में और हमेशा शांत ही रह जाते हैं, बिल्कुल काम माइंड के। तो ये बात हो गई। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number 13, the below expression is followed by four words, select the word the idea. देखो आपको एक सीधा सीधी में अगर आसान भाषा में समझाऊं तो एक सेंटेंस है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। इस वर्ड, इस पूरे सेंटेंस के बदले में कौन सा एक वर्ड राइट आंसर होगा वो आपको बताना है। तो देखो सबसे पहली बात, a remedy for all diseases. देखो रेमेडी मतलब होता है उपचार या फिर निदान उसका। तो एक कौन सारे रोगों का निदान कौन कर सकता है? तो देखो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा बी नंबर, जो कि क्या है, वो है पेंसिया। अब देखो पेंसिया जो है ये ग्रीक वर्ड है, आप लोग जान लो, लिख, लिख भी सकते हो आप लोग, ये ग्रीक वर्ड है। अब ग्रीक गॉड जो होते थे वो हर चीज़ का इलाज कर लेते थे। तो आपको खैर इन सारी चीज़ों में नहीं जाना है, मिथोलॉजी वाली बातों में नहीं जाना है, लेकिन अगर आप इस तरह से याद करना चाहते हो तो इस तरह से याद कर सकते हो कि पेंसिया क्या थे, ग्रीक गॉड का नाम था, जो कि हर चीज़ का क्या करते थे, ट्रीट कर लेते थे, हर चीज़ का रेमेडी उनके पास था। यानी कि ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर 14 में क्या पूछा गया है, आपको जो है बताना है फिर से वही बात कि ये इस पूरे सेंटेंस को एक वर्ड में लिखना हो तो क्या राइट आंसर होगा। A disease which ends in death, यानी कि वो ऐसा रोग जिससे आपकी मृत्यु होना तय है। तो उस रोग को बोल, देखो कैंसर से मृत्यु नहीं होती, आप बच जाते हो, लाइफ सक मतलब आपकी ज़िंदगी बेकार हो गई, या फिर डेडली। तो देखो ये तीनों ऑप्शन आपका नहीं होगा, राइट आंसर जो जाएगा वो होगा बी, है ना। ये होता है फैटल। फैटल मतलब होता है जानलेवा। अगर मैं इसकी पूरी तरह से हिंदी लिख दूं तो इसका मतलब होता है जानलेवा, है ना, आपकी जान ले लेगा ऐसा ये बीमारी है। I hope कि आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। बी इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। इसमें आपको बताना है फिर से कि ये जो एक ईडियम है पिकिंग हॉल्स, देखो मैंने चैनल पे टॉप 50 ईडियम की वीडियो अलग से बना रखी है, तो आपको चैनल पे जाके अगर वीडियो सेक्शन में जाओगे तो आपको मिल जाएगा। आप वो वीडियो देख लो, देख लो तो आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से ईडियम आपके एग्जाम में आएंगे। देखो दो ईडियम पूछा गया है 2013 में, तो 2020 के एग्जाम में एटलीस्ट एक ईडियम तो आएगा ही। तो आप अगर टॉप 50 कर लेते हो तो आप एक नंबर अपना मार्क्स को क्या करते हो, सिक्योर कर लेते हो। तो ये वीडियो आपको जाके ज़रूर देख लेनी चाहिए। Top 50 idiom the educator search करना आ जाएगा यूट्यूब पे। अब देखो He is always picking holes in every projects. देखो सबसे पहले मैं आपके लिए एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। हॉल्स मतलब क्या, छेद, यानी कि अगर ये कांच का अगर ये टुकड़ा टूट गया छोटा सा, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इस लॉक को अंदर से भी खोल सकते हो, या फिर ये क्या हुआ, ये सिक्योर घर नहीं रहा, अब हॉल हो गया मतलब क्या, सारा प्लान या फिर जिस चीज़ प्लान के लिए आपने लॉक लगाया था यहाँ पे वो बेकार हो गया। तो अब देखो आप इस चीज़ को कैसे समझोगे। He is always picking holes in every projects, यानी कि जो प्रोजेक्ट चल रहा है, जिस चीज़ को एक आइडिया आपके पास है, वो क्या करता है, उसमें कुछ ना कुछ गलतियां ढूंढ लेता है। पिकिंग हॉल्स मतलब हो गया कि आप क्या करते हो, फॉल्ट को ढूंढ लेते हो। देखो आपके लिए एक और चीज़ है, फॉल्ट्स के साथ जो प्रीपोजिशन का यूज होगा वो होगा विथ का। तो ये सब सारी चीज़ों को आप नोट करते जाओ, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा ये। यानी कि पिकिंग हॉल का मतलब हो जाएगा फाइंडिंग फॉल्ट्स विथ, यानी कि किसी के मतलब बहुत सारे, देखो मैं नहीं बोलना चाहता हूँ, लेकिन आंटियों का एक प्रवृत्ति होता है कि सामने के बच्चे में वो तुरंत खोट निकाल देती है कि इसका किसके साथ अफेयर चल रहा है, किसका घर में कौन आता है कौन जाता है, किसके घर में क्या नया आया, किसके घर में क्या झगड़ा हुआ। तो पिकिंग हॉल्स को आप उस तरह से आंटी से रिलेट करके याद कर सकते हो। फिर भी माफ़ी चाहूँगा अगर किसी को ठेस पहुँची हो। चलिए आगे देखते हैं। अब देखो अगला जो है, आपको फिर से ईडियम और फ्रेज बताना है। Turn a new leaf, it is a matter of gratification that he has turn a new leaf. अब देखो टर्न अ न्यू लीफ, सबसे पहले आप एक देखो पिक्चर, उससे आपको सारी बातें समझ में आएगी। देखो एक पेड़ है, बिल्कुल कट चुका है। अब देखो जब पेड़ कट जाता है ना तो उसके किनारे से देखना नए पत्ते निकलते हैं। देखो यहाँ पे आप कितना प्यारा इमेज है। तो आप देख सकते हो क्या है, एक नई लाइफ, न्यू जर्नी, बिल्कुल नया बिगिनिंग स्टार्ट करना। लाइफ में बहुत सारा, बहुत बार आप डाउन हो जाओगे, गिर जाओगे, फिर आप ऊपर की ओर उठते हो। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 16 नंबर का आंसर आप लोग बताओ। देखो एकदम टोटली आप क्या होगे, टर्न अ न्यू लीफ मतलब आप फिर से एकदम नए ढंग से अपने आप को लाइफ को क्या करोगे, चेंज कर लोगे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि begin a different mode of life. आप एक लाइफ में क्या करोगे, बिल्कुल नई शुरुआत कर लोगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number 17, history record seventeenth incursions of Sultan Mahmud, उसके बाद फिलर है इंडिया। देखो इनकर्सन मतलब होता है किसी टेरिटरी में इलीगल घुस जाना, है ना, इलीगल एंट्रेंस कर लेना। ये हो गया आपको, मैंने इसका मतलब बता दिया। तो देखो जब भी इनकर्सन आएगा उसके साथ दो प्रीपोजिशन का यूज होता है, एक है पहला बाय और एक होता है इनटू का। तो सबसे पहले यहाँ देखो आपके पास तो बाय का कोई ऑप्शन है नहीं, इनटू है, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। लेकिन अब इनकर्सन जो है जब बाय लगेगा कब, जब इसके बाद कोई आदमी आ जाए लास्ट में, कोई पर्सन आ जाए, तब आप लगाओगे। इनकर्सन बाय सुल्तान महमूद आता, यानी कि महमूद ये जो पर्सन से पहले अगर फिलर आता आपके साथ तो आप बाय का यूज़ करते। लेकिन अब यहाँ पे कोई प्लेस आ गया है, यानी कि प्लेस में ही ना कोई एंटर करेगा, इनटू होगा, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके लिए, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। इसमें बताया गया है कि आपको जो एक सबसे बेस्ट प्रीपोजिशन है फिर से आपको चूज करके डालना है। Your statement is replete contradiction. देखो कॉन्ट्राडिक्शन मतलब होता है विरोधाभास, मतलब अपने ही बात में आप बोल रहे हो उसमें कुछ, कह रहे हो कुछ, समझ रहे हो कुछ, मतलब उसके अंदर क्या है, बहुत अंतर्द्वंद चल रहा है। अगर शुद्ध हिंदी में बोलूं तो कॉन्ट्राडिक्शन का से पहले आपको कौन सा वर्ड लगाना है ये आपको बताना है, विथ, इन, ऑफ या फ्रॉम में। तो देखो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा विथ। अब क्यों होगा, देखो रिप्लेट मतलब होता है टोटली, कंप्लीटली। जैसे टोटल आप जैसे कंप्लीट याद रखते हैं उसी तरह से रिप्लेट याद रख सकते हो कि इसका मतलब होता है परिपूर्ण, टोटली। तो ये आपको बात हो गई। अब देखो इसके साथ क्या होगा, विथ का यूज होता है हमेशा, तो आप इसका आंसर क्या लगाओगे, विथ लगाओगे। और विथ ऑप्शन नंबर किसमें है, ए में, यानी कि ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगर किन्हीं को इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल the educator बिना कोई स्पेस लिखे आपको सर्च करना है, the sorry the educator live, the नहीं से दी पढ़ते हैं। और ऐसा मैंने आपको आपके आर्टिकल वीडियो में मैंने बता दिया है कि दा और दी कब पढ़ते हैं। देखो बड़े काम की चीज़ है आर्टिकल वाली वीडियो, आप जाके देख लो। और अगर इस पीडीएफ को अवेल करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हो, जहां पे आपको लिखना है the educator live बिना कोई स्पेस दिए। और ये देखो ये लोगो आपको याद रखना है, इसी लोगो उस चैनल पे लगा हुआ है, चैनल को ज्वाइन कर लेना है। आपके काम के लिए वो चैनल बनाई गई है ताकि वहाँ से आप पीडीएफ, पीडीएफ को अवेल कर सकते हो। देखो the supper party given by him at evening of the thirtieth will long be remembered in certain circles. देखो कैटरिंग सर्कल्स, देखो यहाँ पे मैंने एक चीज़ छोड़ दिया है, यहाँ पे टी एच था, ठीक है ना, थर्टीन था। तो आपको इसमें एक एरर ढूंढना है कि कौन सा इसमें एरर है। देखो आपको मैं बता दूं, जब भी कोई डेट, स्पेसिफिक डेट या फिर ऑर्डिनल नंबर की बात आए, थर्टीन, सेकेंड, तो इनसे पहले जो यूज़ होगा प्रीपोजिशन का वो होता है on. On thirteen October, on first January, तो ऑन का यूज़ होगा। तो लेकिन यहाँ पे आपको जो दिया गया है वो क्या है, ऑफ the का, यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी नंबर, ये एरर है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब आपको इसमें फिर से क्या है, एक एरर ढूंढना है। On way route is a mean of reducing traffic in congested area, sorry congested areas of Delhi. देखो कंजेस्टेड यानी कि बहुत सकरा, बहुत जहाँ पे जगह कम हो, कंजेस्टेड एरियाज ऑफ दिल्ली। तो देखो वन way route is a mean. देखो यहाँ पे ए जो है अननेसेसरी यहाँ पे यूज किया गया है, अननेसेसरी ये है, तो अ का यहाँ पे आपको क्या करना है, हटा देना है, जरूरत नहीं है। One way route is mean of reduction traffic होगा, यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा अ मीन, ये जो यहाँ पे क्या है, ये एरर है आपका। चलिए अब बात करते हैं हम लोग किसकी, पैराग्राफ की, अनसीन पैसेज की। देखो यहाँ पे ये पैराग्राफ लिखा हुआ है, I hope कि आप अगर समझ पा रहे हो, देख पा रहे हो तो ठीक है, अदरवाइज मैं आपको इसका बताता हूँ कि आपको कैसे सॉल्व करना है इसे। तो देखो सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ रहे उससे रिलेटेड जो चीज़ आपको देखने को मिले, देखो ट्रू बिजनेसमैन, तो आप पैसेज में ना सबसे पहले सारे पैसेज को पढ़ लो, जो भी क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चंस को एक साथ पढ़ लो और आपको पता करना कौन कौन सा वर्ड आपको ढूंढना है पैसेज में। आप सबसे पहले आसानी से सारे क्वेश्चंस को धीरे से पढ़ जाओ, समझ लो, माइंड में सेट कर लो कि कितने क्वेश्चंस आपको पूछे गए हैं। अब देखो पूछा गया था पहला क्वेश्चन में, यहाँ पे देख सकते हो आप कि ट्रू बिजनेसमैन के क्या करना चाहिए। तो देखो मैं बता दूं आपको, ऑथर के अकॉर्डिंग ट्रू बिजनेसमैन को क्या करना चाहिए। देखो आपके ऑप्शंस हैं conduct business with principle despite making losses, यानी कि एक बिजनेसमैन को जॉब करते रहना चाहिए इवन लॉस भी होते रहे तो भी। लेकिन ये आंसर यहाँ पे नहीं होगा। मैं आपको थोड़ी सी समरी इसकी बता दूं। स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि अगर बहुत सारे लोग अगर भूख से और इग्नोरेंस झेल रहे हैं तो जिसके कारण ये हो रहा है मैं उसे ट्रेटर यानी कि गद्दार मानता हूँ, ठीक है ना। और जे आर डी टाटा का भी यहाँ पे रेफरेंस आया हुआ है और बहुत सारी कंपनीज का भी रेफरेंस आया हुआ है। तो अब आप देख लो पूरे पैसेज को आप आसानी से पढ़ोगे, पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अब देखो according to the author a true businessman should run business profitably and ethically, ये आपका राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि एक जो बिजनेसमैन है वो बिना प्रॉफिट के क्यों बिजनेस करेगा? प्रॉफिट नहीं होगा तो उसके घर में जो बच्चे हैं, उसका परिवार है, उसका भरण पोषण कैसे होगा? यानी कि प्रॉफिट तो लेना ही भैया आपको, और एथिकली यानी कि ठगना नहीं है लोगों को ज़्यादा, एक लिमिट में जो प्रॉफिट आप क्या कर सकते हो, ले सकते हो वो लो, बाकी बात आपको क्या करना है, गलत काम नहीं करना है। तो यानी कि ये हो जाएगा कि earn profit regardless of any contra any consideration, यानी कि कोई भी परिस्थिति में आपको सिर्फ पैसे ही कमाने नहीं, ऐसा नहीं। यानी कि ये जो आंसर होगा बी नंबर, क्यों होगा, आपको एथिकली होना है, यानी कि थोड़ा सा आपको जो है मॉरल तो बने रहना है, आपके अंदर ईमानदारी भी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखो टू नंबर, इसमें बोला गया according to the author a true businessman should, यानी कि एक बिजनेसमैन को क्या करना चाहिए, बिजनेस कंडक्ट करना चाहिए principle despite making losses, आ, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। सॉरी, यहाँ पे गलत क्वेश्चन लिखा गया है दो नंबर का, मैं आपको ठीक करके दे दूंगा। अब देखो question number three, as per Swami Vivekananda which of the following would be the most appropriate definition of traitor. Traitor का डेफिनेशन क्या है स्वामी विवेकानंद के कहने के आधार पे? तो उन्होंने क्या कहा था कि अगर सारे लोग भूख में हैं और इग्नोरेंस में हैं तो जिसके कारण ये हो रहा है वही क्या है, असली दोषी हैं, वही क्या है, ट्रेटर हैं, गद्दार हैं, यानी कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। What are the ultimate expectations from education to be imparted to the youngsters. देखो आपको बताना है कि ये क्या राइट आंसर है। आपको देखो तीन स्टेटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है और आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। तो देखो to evolve and affluent society पहली बात, दूसरी बात to make people inculcated high value और यूथ को जो है एक्वायर करना चाहिए हायर स्किल। तो देखो ये तीनों बातें इस पैसेज अनसीन पैसेज में दी गई है, यानी कि आपका जो तीनों आंसर होगा वो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑल the three, यानी कि D is the right answer for this question. Question number five, what according to the author is a way to improve the evils in society. यानी कि एविल, देखो डेविल मतलब होता है बुरे लोग और एविल मतलब होता है अच्छे लोग। तो एविल यानी कि एक अच्छापन कैसे सोसाइटी में लाया जाए वो आपको बताना है। आप स्किल ओरिएंटेड एजुकेशन लाओगे जहाँ पे बच्चों को क्या किया जाए, स्किल सिखाया जाए, या फिर contemporary education as in the western countries, जो कि अभी समकालीन, कंटेम्प्रेरी मतलब समकालीन, अभी से जो चलने वाला हो वैसा एजुकेशन जो वेस्टर्न में चल रहा है वैसा चीज़ों को हम लोग एडॉप्ट कर लें, या फिर high value based skill based education, यानी कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा वैल्यू पे जोर दिया जाए और स्किल पे जोर दिया जाए। अब देखो, और लास्ट है टीचिंग्स ऑफ इंडियन फिलॉसफी, यानी कि इंडियन जो फिलॉसफी है उसके अकॉर्डिंग एजुकेशन दिया जाए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, जहाँ पे जे आर डी टाटा, यानी कि जो टाटा के संस्थापक थे जे आर डी टाटा, और स्वामी विवेकानंद के फिलॉसफी के अकॉर्डिंग हमें इंडिया की जो फिलॉसफी है उसको अडॉप्ट करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, all for each, each for all, इसका क्या मतलब है पूरे पैसेज में? देखो ऑल फॉर ईच यानी कि हर चीज़ जो है एक छोटे से लोग के लिए है, और ये जो पूरा है मतलब सारे लोगों के लिए एक छोटा सा आदमी काम आएगा। सोसाइटी का यही मतलब होता है कि अगर एक सोसाइटी में बहुत अमीर लोग रह रहे हैं सारे लोग, और यहाँ पे एक छोटा सा घर है जो कि अमीर नहीं है, तो ये सारे लोगों का दायित्व बनता है कि आप इस घर की देखभाल करो, इन लोगों को खाना मिल रहा है या नहीं, इस पे भी आपको जोर देना है। और अब जैसे कि देख लो ये छोटा सा फैमिली है, तो अगर इन लोगों में से किसी को भी कोई तकलीफ आती है तो ये छोटा आदमी या फिर जो गरीब आदमी है ये क्या करे, उसकी हेल्प कर दे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, देखो अब आप सारे ऑप्शंस को पढ़ लो। Everyone in the country should look for the benefit of all others, यानी कि एक दूसरे का प्रॉफिट को ध्यान में रखते हुए हमें क्या करना है, काम करना है, है ना। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, ए नंबर ये सही आंसर होगा। Question number 7, which of the following is the view of J R D Tata as described by the author. J R D Tata ने क्या कहा था ये आपको बताना है। तो जब आप पैसेज पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि इसका क्या जे आर डी टाटा ने कहा था, बिल्कुल आसान भाषा में। देखो देखो profit should be earn with due consideration social service, यानी कि जे आर डी टाटा ने क्या कहा था कि प्रॉफिट तो आपको कमाना है, गेन आपको करना है, आगे तो बढ़ना है, लेकिन सोसाइटी का भी आपको खास ख्याल रखना है, उसके अंदर क्या-क्या अच्छे काम होंगे उसको भी, उसके ऊपर आपको जोर देना है। यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, D, profit should be earned with due consideration social services. चलिए लास्ट क्वेश्चन है, which of the following would be the most appropriate title for the above passage, यानी कि इस पूरे पैसेज को आप कौन सा टाइटल देना पसंद करोगे, कौन सा सही होगा। देखो need for high skill and value oriented education, यानी कि आपको वैल्यू भी देना है जिसके अंदर बच्चा के अंदर क्या हो, एक भावना जगे, वो क्या हो, संवेदनशील समाज के प्रति, गरीब लोगों के प्रति, यानी कि आपको एजुकेशन में स्किल तो रखना ही है और संवेदनशील भी रखना है बच्चों को। देखो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन आप जरूर दबा दो, नोटिफिकेशन तभी आपको मिल पाएगी टाइम टू टाइम। और नए हो तो चैनल को subscribe कर लो, और भी ARMY PUBLIC SCHOOL की PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER आपको देखने को मिल जाएगी the educator पे। आप मुझसे सोशल मीडिया, ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पे भी जुड़ सकते हो, सिर्फ आपको the educator live लिखना है। The educator live आप अगर बिना स्पेस के कहीं भी लिखोगे तो आप हर जगह पे हमारे चैनल को पा सकते हो। Thank you so much, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपके टाइम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, इसे सही जगह पे यूटिलाइज करो और अच्छी किताबें पढ़ो, अच्छी फिल्में देखो, अच्छे लोगों के साथ रहो। और अगर बुरे लोग के साथ रह भी रहे हो तो उनसे एक्सपीरियंस लो कि आगे ऐसी बातें ना दोहराई जाए। Thank you so much. Keep learning, keep growing and most important, be safe there. It's pandemic time. Have a nice day.